पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। कल Bihar सरकार के मंत्रिमंडल का गठन हो गया। भारतीय जनता पार्टी से 12 और जदयू कोटे से 9 मंत्रियों ने कल शपथ लिया। मंत्रियों ने सिर्फ और सिर्फ एक ही लक्ष्य बताया कि Bihar में नरेंद्र मोदी की सरकार को कैसे आगे बढ़ाना है, 24 के चुनाव के बाद कैसे Bihar में एक नई बदलाव आएगी। सभी मंत्रियों से भी हमने बातचीत किया। देर रात तक राजभवन में हलचलें तेज रहीं। मंत्री बनने के बाद आज उनके आवास पर भी जश्न का माहौल देखने को मिल रहा है। लेकिन जहां एक तरफ एनडीए गठबंधन में जश्न का माहौल है, दूसरे तरफ आरजेडी की अगर बातचीत की जाए तो मंत्रिमंडल का गठन होते ही आरजेडी में हड़कंप मच गया है। कैसे मच गया है, दरअसल आपको बता दें कि लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले से जुड़े तमाम मुद्दों पर लालू परिवार की मुश्किलें तो बढ़ी हुई है, लेकिन दूसरी तरफ पर अब ईडी का छापा ताबड़तोड़ पड़ रहा है। कैसे बीते दिनों आपको बता दें कि, अ, बालू कारोबारी जिस तरीके से थे उनके, अ, कृष्ण मोहन सिंह, उनके ठिकानों पर ईडी ने रेड की थी। और अब देखिए आरा भोजपुर में बालू कारोबारी और ब्रांडसन्स कंपनी के निदेशक पुंज कुमार सिंह और कृष्ण मोहन सिंह के ठिकानों पर ईडी ने छापा मारा है। दोनों कंपनी के पार्टनर हैं। ठिकानों पर ईडी की टीम सुबह सुबह ही पहुंच गई। एक साथ कई ठिकानों पर छापेमारी हुई। भोजपुर में टीम कोइलवर थाने के धनडीही स्थित श्रीलाल वाटिका में छापेमारी की गई। इसके अलावा धनबाद में भी पुंज कुमार सिंह के ठिकानों पर ईडी पहुंची। बालू कारोबारी पुंज कुमार सिंह और 250 करोड़ से अधिक के राजस्व चोरी का मामला है, जिसके आधार पर ईडी अपनी कार्रवाई में जुटी हुई है। ये तस्वीरें आपको दिखा दें किस तरीके से बालू कारोबारी पर जो है वो ईडी का छापा पड़ा हुआ है और काफ़ी चर्चाएं इनकी हो रही हैं। देखिए, ब्रांडसन्स कंपनी जो है वो कहा जाता है कि लालू परिवार से जुड़े हुए किसी व्यक्ति का है, जिनके यहाँ पर छापेमारी इस वक्त चल रहा है। ब्रांडसन्स कंपनी के बारे में खूब चर्चा होती है। बीते दिनों ब्रांडसन्स कंपनी के ही एक सज्जन थे जिनके ऊपर में कहीं ना कहीं चर्चाएं हुई थी और छापेमारी भी हुई थी। तो तेजस्वी यादव या फिर लालू प्रसाद यादव के कई करीबियों पर छापेमारी के बाद अब बालू कारोबारियों पर लगातार छापा पड़ रहा है। सम्राट चौधरी ने पहले ही कहा है कि बालू कारोबारी से जुड़े या फिर अवैध बालू खनन करने वाले लोगों पर ताबड़तोड़ एक्शन होगा, चाहे वो बालू माफिया हो, शराब माफिया हो, इन लोगों पर एक्शन शुरू हो गए हैं। Bihar में एनडीए गठबंधन की सरकार बनने के बाद दोनों उप मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी के, चाहे सम्राट चौधरी हो, विजय कुमार सिन्हा हो, ये लोग लगातार कहते रहे हैं कि अपराधियों और अपराध से कोई समझौता एनडीए गठबंधन की सरकार नहीं करेगी। तो क्या उसका ही ये प्रतिफल है कि अब सरकार और मंत्रिमंडल गठन होने के बाद काफ़ी सख्ती दिखाई जा रही है। जो भी खबरें होंगी लगातार हम आपको अपडेट करेंगे। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।